यह कहा जाता है कि पहला सुख निरोगी काया। मानव स्वास्थ्य कई आंतरिक एवं बाहरी कारणों से प्रभावित हो रहा है। उनमें से एक प्रमुख जल व स्वच्छता संबंधित हमारी दिनचर्या है। जल एवं स्वच्छता गुणात्मक जीवन की एक आवश्यकता है। इन न्यूनतम आवश्यकता की कमी मानव स्वास्थ्य को प्रभावित करती है। इन सब के बावजूद आज भी कई देशों एवं वैश्विक समुदाय की राष्ट्रीय नीतियों में इस मुद्दे को विशेष महत्व नहीं दिया जा रहा। UNICEF के अनुसार गंदे पानी तथा स्वच्छता की कमी से प्रत्येक वर्ष 20 लाख से भी ज्यादा बच्चे जिनकी उम्र 5 साल से कम है की मृत्यु उल्टी, दस्त व अन्य जल जनित बीमारियों की वजह से होती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार उल्टी दस्त से मरने वाले विश्व के कुल 18 लाख नवजात में से भारत में मरने वालों की संख्या चार लाख पचास हजार है। भारत में एक हजार बच्चों में से 90 की मृत्यु उनकी उम्र पाँच वर्ष के होने से पूर्व ही हो जाती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 80 प्रतिशत बीमारियाँ भारत में प्रदूषित पानी के कारण होती हैं। भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में 26 प्रतिशत से भी कम घरों में शौचालय हैं। भारत में शुद्ध पेयजल का अभाव, मलमूत्र का काम चलाऊ ढंग से निपटान एवं व्यक्तिगत स्वच्छता का अभाव स्वास्थ्य की सबसे बड़ी समस्या है। मिलेनियम डेवलपमेंट गोल जिसको विश्व के एक सौ नवासी देशों ने माना है, जिसमें आठ लक्ष्य हैं जो कि विश्व के विकास में खड़ी गंभीर समस्याओं का समाधान हेतु एक प्रयास है। भारत में जल और स्वच्छता एक गंभीर समस्या है, जिसके समाधान हेतु भारत में संपूर्ण स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। भारत में संपूर्ण स्वच्छता अभियान 1999 में प्रारंभ किया गया। संपूर्ण स्वच्छता अभियान, जिसे टीएससी के नाम से जाना जाता है, ग्रामीण स्वच्छता क्षेत्र में सुधार कार्यक्रम है।
हैं जो कम से कम तीन दशकों में भी हमारा पीछा करते रहे तो भी उनके पास भी शक्ति नहीं आएगी। लेकिन इसका किस तरह से सृजनात्मक तरीके से, रचनात्मक तरीके से प्रयोग किया जाए तो ही हम सफल हो पाएंगे।
यह कार्यक्रम जहां समुदाय कार्यान्वयन में आगे आते हैं, वहां मांग जनित आधार पर कार्यान्वित किया जा रहा है। यह कार्यक्रम व्यापक सूचना, शिक्षा एवं संचार के माध्यम से प्रासंगिक स्वच्छता संबंधी आदतों के लिए वैचारिक और व्यावहारिक बदलाव लाने के लिए जागरूकता पैदा करने पर जोर देता है।
ग्रामीण क्षेत्रों के अंतर्गत जिले को एक यूनिट मानकर यह कार्यक्रम चलाया जा रहा है। मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के सातवें लक्ष्य में एक लक्ष्य स्वच्छ जल एवं स्वच्छ वातावरण उपलब्ध कराना है।
और अगर हम इसमें बिहेवियर चेंज नहीं करें, जो फंडामेंटल चेंजेस नहीं करें, तो जितना भी हम टॉयलेट बनाए हैं, जितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करें, Sanitation का आदत, क्योंकि ये ultimately it is a matter.
अपने से शुरू करो और फिर जो करना चाहते हैं वो करो मैदान में जाके, उसका परिणाम आएगा। इस अभियान में हम लोग जुटेंगे कि कुछ भी करना है, स्टार्ट फ्रॉम योरसेल्फ, खुद से शुरू करो। हम लोग खुद से शुरू नहीं करते, दूसरे से शुरू करवाना चाहते हैं।
ग्रामीण क्षेत्रों में संपूर्ण स्वच्छता अभियान का बेहतर क्रियान्वयन में सहयोग करने के लिए एक पायलट परियोजना प्रारंभ की गई, जिसके अंतर्गत जल, स्वच्छता एवं स्वास्थ्य जागरूकता के नाम से भारत के पाँच राज्यों में UNICEF, पर्यावरण शिक्षण केंद्र, राष्ट्रीय सेवा योजना एवं नेहरू युवा केंद्र ने मिलकर प्रारंभ किया। प्रत्येक राज्य में तीन जिलों का चयन किया गया। हर जिले में पाँच ग्राम पंचायतों में इस कार्यक्रम का संचालन हुआ, जिनकी जनसंख्या कम से कम एक हजार या घरों की संख्या तीन सौ थी। संपूर्ण स्वच्छता अभियान में जल, स्वच्छता और स्वास्थ्य कार्यक्रम की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इस कार्यक्रम में राष्ट्रीय सेवा योजना व नेहरू युवा केंद्र के युवा स्वयंसेवकों ने सक्रिय रूप से एवं उत्साहपूर्वक भाग लेकर राष्ट्रीय सेवा एवं राष्ट्र के विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। यह कार्यक्रम विशेष उद्देश्य के साथ राष्ट्रीय सेवा योजना एवं नेहरू युवा केंद्र के स्वयंसेवकों की भागीदारी से प्रारंभ किया गया। इन उद्देश्यों में प्रमुख घरों एवं विद्यालयों में जल स्वच्छता की वर्तमान स्थिति की उपलब्धता, कम लागत के शौचालयों का प्रदर्शन, जल स्वच्छता एवं स्वास्थ्य कार्यक्रम में जन सहभागिता को बढ़ावा देने के साथ इस अभियान को एक सामाजिक आंदोलन की ओर ले जाना था। ग्रामीण समुदाय में स्वच्छता एवं स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता लाने एवं विशेष उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए इस परियोजना के अंतर्गत पर्यावरण शिक्षण केंद्र, UNICEF, राष्ट्रीय सेवा योजना, नेहरू युवा केंद्र एवं अन्य सहभागी संस्थाओं के संयुक्त तत्वावधान में विशेष 10 दिवसीय शिविरों का आयोजन ग्राम स्तर पर किया गया। शिविर प्रारंभ होने से पहले जिला स्तर पर राष्ट्रीय सेवा योजना के कार्यक्रम अधिकारियों की आमुखीकरण बैठकों का आयोजन किया गया।
समाज को, कम्युनिटी को, समुदाय को, ग्राम, गांव में रहने वालों को, जिनके लिए आप काम कर रहे हैं, उनको आप इससे जोड़िए।
कार्यक्रम पर विस्तृत चर्चा करते हुए राष्ट्रीय सेवा योजना इकाई के साथ एक ग्राम पंचायत का चयन किया गया। गांवों में बेहतर संचालन एवं समन्वयन हेतु राष्ट्रीय सेवा योजना के प्रत्येक इकाई के कार्यक्रम अधिकारी, राष्ट्रीय सेवा योजना, नेहरू युवा केंद्र के स्वयंसेवकों, सरपंचों एवं अन्य गैर सरकारी संस्थाओं की कार्यक्षमता को बढ़ावा देने के लिए एक दिवसीय आमुखीकरण शिविर का आयोजन किया गया। चयनीय ग्राम पंचायतों में शुरुआती प्रचार प्रसार के बाद राष्ट्रीय सेवा योजना का 10 दिवसीय शिविर प्रारंभ किया गया।
लोगों को प्रेरित करने जा रहे हैं तो उससे पहले हम स्व प्रेरित हों और मुझे जिस तरह से अभी बात हुई छात्रों से, उससे लग रहा है कि वो अपने लिए प्रेरित हो चुके हैं और आने वाले तीन महीने में वो लोग अपने घरों में और अपने आसपास इसका अच्छा मैसेज स्प्रेड करेंगे।
जल स्वच्छता एवं स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता लाने के लिए प्रस्तावित 10 दिवसीय गतिविधियों में राष्ट्रीय सेवा योजना कार्यक्रम अधिकारियों तथा स्वयंसेवकों ने अपना सहयोग दिया। इन गतिविधियों से जन सहभागिता को बढ़ावा मिला है। ये गतिविधियां प्रभावी तरीके से व्यवहार में बदलाव लाने का संदेश देती हैं। शुरुआती गतिविधियों के आयोजन के बाद जैसे गांवों का सर्वेक्षण, बैठकों का आयोजन, मुखिया के विचारों को सम्मिलित करना, घरों व स्कूलों में उपलब्ध स्वच्छता संबंधी सुविधाओं की उपलब्धता, स्वास्थ्य संबंधी व्यवहार आदि का अध्ययन एवं अवलोकन करने के पश्चात जल स्वच्छता एवं स्वास्थ्य से संबंधित कई सूचना, शिक्षा एवं संचार संबंधित गतिविधियां राष्ट्रीय सेवा योजना के स्वयंसेवकों द्वारा आयोजित की गईं। सूचना, शिक्षा एवं संचार के अंतर्गत सांस्कृतिक गतिविधियां जैसे नुक्कड़ नाटक, लोक नृत्य संगीत, स्थानीय लोक कथाएं एवं जागरूकता संबंधी फिल्मों का आयोजन किया गया। इसके साथ ही कई तरह के प्रतियोगिताओं का आयोजन एवं पुरस्कार वितरण किया गया, जैसे स्वच्छ महिला पुरस्कार, मिसेस क्लीन नाखून। जल स्वच्छता एवं स्वास्थ्य संबंधी उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए इस 10 दिवसीय शिविर के अंतर्गत बच्चों एवं आम जनों में जागरूकता लाने के लिए स्वच्छता मेले एवं प्रदर्शनियों का आयोजन किया गया, जिसमें शौचालय एवं सोख्ता गड्ढा के मॉडल का प्रदर्शन, पोस्टर प्रदर्शन, सामूहिक चर्चा, जल स्वास्थ्य संबंधी सांप सीढ़ी खेल आदि आयोजित किए गए।
राष्ट्रीय सेवा योजना के स्वयंसेवकों ने मेले के अंतर्गत पानी के साफ सुथरे तथा सुरक्षित उपयोग के बारे में जानकारी दी, जैसे डंडीदार लोटे का उपयोग, ढका हुआ पानी पात्र, नाखून काटना, खाने से पहले हाथ धोना, गंदे घर व साफ सुथरे घर में अंतर, शौचालय के विभिन्न मॉडल का प्रदर्शन किया। संपूर्ण स्वच्छता अभियान के संदेशों को साइकिल रैली द्वारा गांव-गांव पहुंचाया गया। इन सभी रुचिकर गतिविधियों द्वारा जल स्वच्छता एवं स्वास्थ्य के संदेशों को आम जन तक बहुत ही सरल तरीके से पहुंचाया गया। इन तरीकों ने लोगों को जल स्वच्छता एवं स्वास्थ्य के प्रति जागरूक एवं प्रभावित किया। इन 10 दिनों में राष्ट्रीय सेवा योजना स्वयंसेवक लोगों के घर-घर गए, उनसे मिले, समूह चर्चा की और उन्हें जल, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता की महत्ता के बारे में जानकारी दी। सूचना, शिक्षा एवं संचार के अंतर्गत स्थानीय लोक कथाएं, कहावतें एवं वाद्य यंत्रों के माध्यम से इन संदेशों को आसानी से समझाने एवं जागरूक करने का प्रयास किया गया, ताकि लोग आसानी से इन संदेशों को अपने दैनिक आदतों से जोड़ सकें।
खाने के पहले हाथ धोना चाहिए। आटो लगावे तो पहले हाथ धोना चाहिए, साबुन से हाथ धो, गंदगी जदी उतरे जनी गंदगी उतरे कौन।
शौचालय हमारे पास नहीं, हम बनाएंगे, बहुत दुखी हैं शौचालय के, हमारे को एक कोस जाना पड़ता है साहब।
10 दिवसीय शिविरों के अंतर्गत आयोजित गतिविधियों एवं संदेशों के कारण लोगों में जल, स्वच्छता एवं स्वास्थ्य संबंधी व्यवहार के प्रति जागरूकता उत्पन्न हुई
हमें ये पहली बार एहसास हुआ कि दूसरों के दुख को अपना समझकर जब हम काम करते हैं तो वो कितना अच्छा रहता है।
और ग्रामीण लोगों ने इन आदतों को अपने व्यवहार में लाने की बात कही। इन विशेष शिविरों के दौरान आयोजित की गई अनेक प्रकार की गतिविधियों से राष्ट्रीय सेवा योजना के स्वयंसेवकों के स्वयं के व्यक्तित्व का विकास हुआ और उनकी दिनचर्या में सकारात्मक बदलाव देखने को मिले।
मेरे घर पे ना ही तो टॉयलेट है ना ही और कुछ है, लेकिन मैंने अपने घर वालों को इस बारे में इतना दबाव डाल रखी है अपने घर वालों पे कि शायद वो इस बारे में अब सोचेंगे।
संपूर्ण स्वच्छता अभियान के अंतर्गत जल, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता जैसे कार्यक्रम हमारी यात्रा के शुरुआती बिंदु हैं। हमें अभी कई मील आगे और जाना है और कई ऊंचाइयों को छूना है, जब तक कि हम स्वच्छ देश का निर्माण नहीं कर पाए।
हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन।
हम चलेंगे साथ साथ, डाले हाथों में हाथ, हम चलेंगे साथ साथ एक दिन। ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। नहीं डर किसी का आज, नहीं डर किसी का आज, नहीं डर किसी का आज एक दिन। ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। होगी शांति चारों ओर, होगी शांति चारों ओर, होगी शांति चारों ओर एक दिन। हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम होंगे कामयाब एक दिन, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। हम चलेंगे साथ साथ, डाले हाथों में हाथ, हम चलेंगे साथ साथ एक दिन। ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। नहीं डर किसी का आज, नहीं डर किसी का आज, नहीं डर किसी का आज एक दिन। ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। होगी शांति चारों ओर, होगी शांति चारों ओर, होगी शांति चारों ओर एक दिन। हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन।